जुर्म की दुनिया वाकई अजीव है कई बार जो दिखता है असल में वो होता नहीं और कई बार जो होता है असल में वो दिखता नहीं ये कतल की कहानी भी कुछ वैसी ही है जिस सक्स की मौत होती है मौके से उसकी लास भी मिलती है और सुसाइड नोड भी मिलता है वहाँ से मौत के सबूत भी मिलते हैं और मौत की वज़य भी इन सभी को देखकर पुलिस भी माल लेती है कि ये आतमत्या का ही केस है लेकिन जब पोस्ट मौटम रिपोर्ट पुलिस के हाथ आती है तो पूरी घटना ही बदल जाती है अब पुलिस फिर से तप्तिर सुरू करती है फिर जो कहानी सामने आती है तो उसे जानकर पुलिस भी दंग रह जाती है मद्य परदेश की राज़ानी भोपाल का सेंटरल जेल साल 2019, तारिक 29 जून इस दिन परोल पर जेल से निकले दो कैदी को लोटना था 14 दिन की परोल पर जाने के बाद जेल परसासन को भी उसके लोटने का इंतजार था तभी जेल परसासन को लोकल पुलिस से एक सूचना मिलती है सूचना थी कि उस कैदी की मौत हो गई है हत्या के केस में उम्रकैद की सजा मिलने और जेल की जिन्देगी से परिसान होकर उसने घर में ही आत्मत्या कर ली है लोकल पुलिस ने बताया कि कैदी ने एक सुसाइट नोट भी छोड़ा है हैंडराइटिंग भी उसी की है और मौत की वज़य भी बताई है इसलिए अब उसके सव का पोश्ट मॉटम कराकर केस को बंद करने की तैयारी है यह जानकर जेल परसासन भी उस कैदी के केस को बंद करने के लिए लोकल पुलिस के फाइनल रिपोर्ट का इंतजार करने लगता है जिस कैदी की मौत हुई थी उसका नाम था राजेस परमार उम्र तकरीबन 34 साल वह मद्वे परदेश के भोपाल के निलबड एरिया के हरी नगर में रहता था इस पर साल 2014 में एक हत्या का आरोप था उसी केस में इसकी गिरपतारी हुई थी साल 2016 में उसे कोट ने आजिवन कारावास की सजा सुनाई थी जिसके बास से वो जेल में ही था उसी समय राजेस के पिता की मौत हो गई थी इसी वज़े से उसे 14 दिन की परोल मिली थी इसलिए 15 जून को वो परोल पर बहार आया था 29 जून को उसकी परोल खतम होने वाली थी इस वज़े से उसे हर हाल में 29 जून को जेल में लोटना था लेकिन 29 जून की सुबा ही उसके घर से आग की लप्टे निकलने लगती है जिसे देख आसपास के लोगों ने पुलिस को सूचना दी फायर ब्रिगेट की गाड़िया और लोकल पुलिस मौके पर पहुँची आग बुजाने पर देखा गया तो एक युवक बुरी तरह से जल चुका था चहरा और सरीर भी पुरी तरह से जला हुआ था देखकर ही वो मरा हुआ लग रहा था फिर भी पुलिस ने आखरी उम्मीद में उसे तुरंथ हॉस्पितल में भरती करवाया जहां डॉक्टरों ने उसे मिर्थ करार दे दिया अब पुलिस ने घर की तलासी ली तो एक सुसाइड नोट भी मिला जिसमें लिखा था कि पिटा की मौत होने से वो दुखी था अब परिवार में कोई उसे परोल भी नहीं दिलवाएगा इस वज़य से वो अब दुनिया से निरास हो चुका है लिहाजा वो आग लगा कर आत्मत्या कर रहा है इसके लिए कोई दूसरा जिम्मेदार नहीं है अब इस सुसाइड नोट के आधार पर पुलिस ने भुपाल सेंटरल जेल को भी सूचना दे दी सव को पोश्माटम के लिए भेज दिया साधारन सुसाइड केस की तरह पुलिस ने भी इसे एक तरह से बंद कर दिया इस परमार की पोश्माटम रिपोर्ट मिली उस समय के भुपाल पुलिस के नए एसेसपी अखिल पटेर के पास नीरबढ का एरिया था इन्होंने जब पोश्माटम रिपोर्ट देखी तो चौक गई रिपोर्ट में लिखा था कि गला दबाने से जान गई है यानि मौत की वज़ए आ गया धुमे से दम घुटना रही बल्कि गला दबा कर हत्या हुई है फिर वो इस केस की तप्तीस में जुट जाते है तुरंत मौके से ली उई सभी फोटोग्राफ अपने पास मंगवाते हैं सभी फोटो को बारिकी से देखते हैं एक फोटो में वो देखते हैं कि मरने वाले सक्स का पैर बिल्कुल एक दूसरे से चिपका हुआ था जबकि जब भी कोई जलकर मरेगा तो वो तड़पने लगेगा फिर उसके पैर एक दूसरे से चिपकने के बजाए अलग-अलग होने चाहिए लेकिन इस केस में ऐसा नहीं था दूसरी तस्वीरे भी देखते हैं उनसे पता चलता है कि उस सक्स का चहरा और सीने वाला हिस्सा ही पूरा जला था जबकि हात और पैर ज्यादा नहीं जले थे और अजीब तरीके से मुड़े हुए भी थे इससे सक यही होता है कि कहीं हात और पैर बंदे तो नहीं थे जिस वज़े से ऐसा हुआ अब इसका पता लगाने के लिए वो पुलिस अधिकारी पुरी टीन के साथ मौके पर जाते हैं घटना इस्तल को बारीकी से देखते हैं फिर आसपास के लोगों से पूस्ताज करते हैं तो पता चलता है कि एक दिन पहले ही राजेस परमार के साथ एक या दो लोग और भी देखे गए थे अब पुलिस इस केस की फाइल को बंद करने की जगा फिर से खोलती है और जात सुरू करती है अब पुलिस को ये सक हुआ कि जिसकी मौत हुई उसकी पहले गला घोटकर हत्या की गई लेकिन राजेस को जब सुसाइट की करना था तो उसकी पहले हत्या क्यों की गई अगर किसी ने गला दबाया तो वो कौन था अब पुलिस के सामने ये भी सवाल था कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मरने वाला राजेस ही ना हो अगर ये राजेस नहीं है तो फिर कौन था इन सब सवालों का पता लगाने के लिए पुलिस ने उसके मुबाइल नंबर का पता लगाया फिर रिष्टेदारों के जरिये उसका एक नंबर मिला जो जेल से आने के बाद एक्टिव था लेकिन अब बंध था उसकी आखरी लोकेशन भी भोपाल की ही थी पुलिस ने जब उसके फोन की कॉल डिटेल चेक की तो एक नंबर पर कई बार बात होने की जानकारी हुई पुलिस की जाच में निहाल की लोकेशन गुजरात में मिली इसके बाद पुलिस की एक टीम गुजरात पहुची और उसे दबोच लिया इसके बाद जब उससे कड़ाई से पूचता चुई तब उसने जो कहानी बताई वो बेहद ही चौकाने वाली थी निहाल ने बताया कि जेल से परोल पर आने के बाद राजेश ने उससे संपर्क किया था फोन पर बात हुई और वो उससे मिलने भी गया था बातचीत के दोरान वो काफी परेशान था, इमोशनल भी था क्योंकि पिता की मौत के बाद उसे अब जिन्दिगी में सायद ही कभी प्रोल मिलने की उमीद थी इसलिए उसने सोचा था कि वो दुनिया की नजरों में हमेशा के लिए मर जाए और असल में जिन्दा भी रहे इसके लिए उसने कुछ क्राइम सिरीज देखी थी जिसके बाद एक खौफनाक आइडिया उसने अपनाया इसके लिए उसने घर में रहने वाली एक मातर मा को पूजा करने के बहाने 23 जून को ही बाहर भेज दिया था उसके बाद उसने ऐसी साजिस रची की 29 जून को परोल खतम होने के बाद भी उसे जेल नहीं जाना पड़े इसलिए 28 जून को ही किसी दूसरे सक्स को अपनी जगा मार कर दूर कहीं चले जानी की तैयारी में जुट गया इस काम में मदद के लिए उसने मुझे बुलाया लेकिन मैंने साफ मना कर दिया इसके बाद उसने एक लाख रुपए का लालस दिया और कुछ पैसे एडवांस में भी दिये इसलिए उसके जहांसे में मैं आ गया इस 23 जून को परोल खतम होने से ठीक एक दिन पहले यानी 28 जून को ही हम दोनों की मुलाकात हुई 28 जून की स्याम को ही दोनों घर पर ही फोन छोड़कर घूमने निकले ताकि लोकेशन ट्रिस्ट ना हो सके इसके बाद एक पेट्रोल पंप के पास राजेश को अपनी ही उम्र और लंबाई वाला एक युवक मिला उस युवक ने अपना नाम राजू रैकवार बताया था और दोनों फिर बातचीत करते वे दोस्त बन गए बातों ही बातों में दोनों ने राजू को घर पर पाटी करने और सराप पीने के लिए तयार कर लिया राजू मजदूरी करता था इसलिए खाने और सराप के लालच में तुरन तयार हो गया राजू भी दोनों के साथ राजेस के घर पर आ गया यहां पर राजू को इन दोनों ने खूब जम कर सराप पिलाई जब उसने अपना होस खो दिया तभी राजेस ने उसकी गला दवा कर हत्या कर दी इसके बाद उसके हाथ और पैरों को रस्ती से बांध दिया ताकि अगर जिंदा भी हो तो आग से बच ना सके हाथ पैर बांधने के बाद उसे फर्स पर लिटाया और घर में रखी किताबों को उसके उपर डाल दिया फिर राजेस ने खुद ही एक सुसाइड नोट लिखा और उसे कुछ दूरी पर रख दिया ताकि वो सही सरामत पुलिस को सुसाइड के सबूत के रूप में मिल जाए इसके बाद दोनों ने बाइक से निकालावा पेटरोल उसके उपर डाल दिया ताकि आग से वो पूरी तरह से जल जाए चुकि घर का दरवाजा बहर से बंध होने पर साजिस का सक हो सकता है इसलिए दोनों ने घर के दरवाजे को अंदर से बंध किया और छटके रास्ते बहार निकलाए इसके बाद खिर्की से माचिस चला कर तिली को अंदर फैंक दिया इस तरह जब आग की लप्टे बढ़ गई तब दोनों एक साथ वहां से फरार हो गए साजिस के तहट राजेस ने निहाल का एक पुराना सिमकार्ड सिर्फ लिया और साथ इंडिया में चला गया वहीं निहाल गुजराथ आ गया था अब पुलिस ने निहाल की कहानी की सच्चाई का पता लगाने के लिए उस मृत्नी युवक के बारे में पता लगाया तो ये सच निकला क्योंकि राजू रेकवार की पत्नी ने 28 जून की रात में ही लोकल पुलिस में गुमसूदगी की सिकायद दर्ज की थी इसके अलावा पुलिस को राजेस के घर से राजू की चपल भी मिली थी जिसे उसकी पत्नी ने पहचान लिया था ये जानकर पुलिस अब जाच में तेजी से जुट गई अब पुलिस को पूरी कहानी समझ में आ गई थी लेकिन जब तक राजेस आँखों के सामने नहीं आ जाता तब तक जाच अधूरी ही थी अब पुलिस को ये यकीन था कि आज नहीं तो कल राजेस किसी भी तरह निहाल से जरूर संपर्क करेगा राजेस भी निहाल का एक पुराना सिमकार ले गया था इस तरह अगले ही दिन आखिरका राजेस का फोन निहाल के पास आ ही गया पुलिस की मौजूदगी में ही निहाल उससे बात करने लगा राजेस ने वहां के हालात के बारे में पूछा कि कुछ गड़बर तो नहीं है निहाल ने बताया कि कोई गड़बर नहीं है पुलिस को कुछ पता नहीं चला इसके बाद राजेस ने कहा कि चन्नाई में उसे कुछ मदद चाहिए अगर कोई दोस हो तो बताना इस पर निहाल ने कहा कि वो उसे जल्द ही बताएगा इसके बाद फोन कट हो गया अब पुलिस ने भी राजेस को पकड़ने के लिए पूरी फिल्मी कहानी रची इसके पहत पुलिस के कुछ लोगों को चन्नाई भेजा और उन्हें लोकल बनकर राजेस ने मिलने को कहा इस तरह निहाल ने राजेस को चन्नाई में रहने वाले अपने एक दोस्ट का जिक्र करतेवे उसका फोन नमबर सेयर किया जिसके बाद राजेस पुलिस वालों को ही निहाल का दोश समझ कर उनसे बात करके उनसे मिलने चला गया। जैसे ही राजेस ने लुंगी और माथे पर तिलक लगाए दो युवकों को निहाल का दोश समझ कर मदद मांगने पहुँचा, तभी राजेस को उन लोगों ने पकल इस तरह पुलिस ने एक ब्लाइंड मडर केस का खुलासा करते वे 8 जुलाई 2019 को पूरे केस को मीडिया के सामने लाई इस केस के बारे वे खुद IPS अधिकारी अखिल पटेल कहते हैं कि ये केस कानून की आँखों में धूल जोकने वाला था लेकिन जब बारे की से केस की जाच हुई तो पूरा सच सामने आ गया इसके बाद राजेश को फिर से सलाखों के पीछे भेज दिया गया तो दोस्तो ये थी आज की कहानी दोस्तो आपको कहानी कैसी लगी हमें अपने कमेंटों के द्वारा जरूर बताए और दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तो धन्यवाद